Hello everyone, dream flower coaching classes में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं विश्व की झीलें। तो हम नेमोनिक्स की सहायता से विश्व की प्रमुख झीलों के बारे में सीखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? कैस्पियन सागर, अरल सागर, सुपीरियर झील, विक्टोरिया न्यांजा। तो सही आंसर इसका कैस्पियन सागर। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे याद रखेंगे। इस क्वेश्चन में विश्व की सबसे बड़ी झील पूछा है, तो सबसे बड़ी झील मतलब सबसे बड़ा कौन होता है? जिसके पास केस होता है। केस मीन्स पैसा, तो जिसके पास पैसा होता है वही सबसे बड़ा होता है। इस टाइप से हम इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं।
यह क्वेश्चन आरआरबी 2004 में पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है? विक्टोरिया, सुपीरियर, बेकाल, मिशिगन। तो सही आंसर है सुपीरियर। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? इसमें मीठे जल की झील पूछा है, सबसे बड़ी मीठे जल की झील। तो मीठा जो चीज़ मीठी होती है वो सुपर होती है, तो मीठा और सुपर ये सेम वर्ड हुए। तो इस टाइप से हम इसको याद रख सकते हैं कि मीठे जल की झील सुपर होती है, तो सुपर से हो गया सुपीरियर।
यह क्वेश्चन आरआरबी 2004 में पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? टिटिकाका, विक्टोरिया, बेकाल, मृत सागर। तो सही आंसर इसका बेकाल। अब देखिए इस क्वेश्चन को हमें कैसे याद रखना है। इसमें पूछा है सर्वाधिक गहरी झील, तो गहरी में हम शब्द पकड़ेंगे हरी, गा को हटा देंगे तो बचता है हरी, और हरी क्या होती है? बेल। इसमें बेकाल में से हम का को हटाएंगे तो बचेगा बेल, तो हरी क्या होती है? बेल। जैसे कि जो सब्जियां होती है, सब्जियों की बेल चलती है तो वो कैसी होती है? हरी होती है। तो इस टाइप को हम, इस टाइप से हम इसको याद रख सकते हैं। तो हरी क्या होती है? बेल। तो हरी मतलब गहरी और बेल मतलब बेकाल, तो गहरी झील कौन सी होगी? बेकाल। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा।
यह क्वेश्चन यूपी पीसीएस 2002 में पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है? कैस्पियन सागर, अरल सागर, वान झील, मृत सागर। तो सही आंसर है इसका वान झील। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? क्वेश्चन में आ रहा है कि विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील, तो लवणीय, तो लवणीय में है, एक शब्द आ रहा है लव, लव मीन्स होता है प्यार, और लव करने वाले को हर कोई वार्न करता है, तो वार्न मीन्स होता है चेतावनी देना, तो वार्न से हो गया वान।
तो इस टाइप से हम इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं। तो वान मीन्स वान झील। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है? अरल सागर, कैस्पियन सागर, बेकाल, मृत सागर। तो सही आंसर है मृत सागर। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? नीची झील, तो नीची मतलब किसी ऊंची जगह से अगर मान लो हम किसी नीची जगह पर गिरेंगे तो क्या हो जाएगा? मर जाएंगे हम। तो मरना से हो गया मृत। तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को हम याद रख सकते हैं, मृत सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील है? टिटिकाका, माराकाइबो, अथाबास्का, लेडोगा। तो सही आंसर है इसका टिटिकाका। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? इसमें एक शब्द आ रहा है क्वेश्चन में, नौकायन झील। तो नौकायन तो और आंसर इसका दिया है टिटिकाका। तो टिटिकाका में हम एक शब्द ढूंढेंगे टीका, आगे का टी हटा दो और अंतिम का हटा दो, तो बीच में बचता है टीका। तो टीका लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा? निडल की ज़रूरत पड़ेगी और निडल में क्या होना चाहिए? नोक होना चाहिए। तो नोक से हो गया नौकायन। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है? मृत सागर, कैस्पियन सागर, वान झील, अरल सागर। तो सही आंसर इसका कैस्पियन सागर। अब देखिए सबसे बड़ी जो झील है वो भी कैस्पियन सागर है और सबसे बड़ी खारे पानी की जो झील है वो भी कैस्पियन सागर ही है। तो इस टाइप से हम इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है? टिटिकाका, टीसी सिक्रू, रुडोल्फ, एडवर्ड। तो सही आंसर इसका टिटिकाका। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? इसमें आ रहा है सर्वाधिक ऊंचाई, तो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील पूछा है, तो आंसर इस, इसका दिया है टिटिकाका। तो टिटिकाका में एक शब्द छुपा हुआ है बीच में, टीका। तो टीका सर्वाधिक लगवाना पड़ेगा। बच्चों को क्या होता है, सर्वाधिक अगर टीका लगवाया जाता है तो वो बीमार कम पड़ते हैं,
और यदि वो बीमार कम पड़ेंगे तो कमज़ोर नहीं रहेंगे, और कमज़ोर नहीं रहेंगे तो उनकी सर्वाधिक ऊंचाई भी रहेगी। तो इस टाइप से हम इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं।
I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन,
निम्नलिखित में से कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे हैं? Kazakhstan, Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Azerbaijan, Uzbekistan, Kazakhstan, रूस। तो सही आंसर है कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।
यह क्वेश्चन यूपी पीसीएस 2012 में पूछा गया था। इस क्वेश्चन के बारे में अगर आपके पास कोई ट्रिक हो तो कमेंट्स कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका के झील प्रदेश में सम्मिलित पांच झीलों में कौन सी पूर्णतः संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? Superior, Michigan, Erie, Ontario. तो सही आंसर है मिशिगन। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखेंगे? मिशिगन में अंतिम दो अक्षर हैं गा और ना गन। तो गन मीन्स क्या होती है? बंदूक। और बंदूक सबसे ज़्यादा कौन से देश के पास है? अमेरिका के पास, क्योंकि अमेरिका को सुपर पावर कहा जाता है, इसीलिए सही आंसर होगा मिशिगन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्टोरिया झील अवस्थित है संयुक्त राज्य अमेरिका में, बोलिविया में, पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में, पूर्वी अफ्रीका में। तो सही आंसर है पूर्वी अफ्रीका में। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? पूर्वी अफ्रीका, अफ्रीका में एक शब्द आ रहा है फ्री का, तो फ्री का हर कोई लेना चाहता है। क्या लेना चाहता है हर कोई फ्री का? विक्टोरिया। विक्टोरिया मीन्स पैसा। पुराने ज़माने में पैसे चलते थे, उन पैसों को विक्टोरिया कहा जाता था। तो फ्री में कौन लेना चाहता है? फ्री में हर कोई क्या लेना चाहता है? विक्टोरिया। तो इस टाइप से हम इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस एक की सीमा कैस्पियन सागर में नहीं लगी है? आर्मेनिया, अजरबैजान, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान। तो सही आंसर है आर्मेनिया। यह क्वेश्चन आईएएस 2003 में पूछा गया था। इस क्वेश्चन की ट्रिक अगर आपके पास हो तो कृपया कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? चाड, मलावी, विक्टोरिया, ज़ैम्बेजी। तो सही आंसर है विक्टोरिया। यह क्वेश्चन आईएएस 2000 में पूछा गया था। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? इसमें आ रहा है तंजानिया एवं युगांडा, तो तंजानिया से हो गया तंज कसना। तंजानिया में एक शब्द आ रहा है तंज, तंज मतलब किसी पर तंज कसना।
और किसके लिए? विक्टोरिया। विक्टोरिया मतलब पैसा, पैसा हड़पने के लिए, किसी पर तंज कसने के लिए लोगों को युग बीत जाते हैं।
और युग से हो गया युगांडा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कैस्पियन सागर स्थित है रूस और ईरान के बीच, सऊदी अरब और मिस्र के बीच, मिस्र और लीबिया के बीच, लीबिया और इजराइल के बीच। तो सही आंसर है रूस और ईरान के बीच।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी झील खारे पानी की झील नहीं है? कैस्पियन सागर, बेकाल झील, ग्रेट साल्ट लेक, वान झील। तो सही आंसर है बेकाल झील। अब इस क्वेश्चन को कैसे याद रखना है? इसमें ऑप्शन दिया है कैस्पियन सागर। तो कैस्पियन सागर क्या है? विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। हमने पिछले क्वेश्चन में इसके विषय में चर्चा की है। सेकंड ऑप्शन दिया है बेकाल झील। तो बेकाल यह इसका सही आंसर है। थर्ड ऑप्शन है ग्रेट साल्ट लेक। तो इसमें एक शब्द आ रहा साल्ट, तो साल्ट मीन्स होता है नमक, और जिसमें नमक होता है समझ लो वह चीज़ खारी होती है। तो इस साल्ट से हमें पता चल रहा है कि यह भी एक खारे पानी की झील है। और फोर्थ ऑप्शन दिया है वान झील। तो वान मतलब हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था कि वान मतलब वार्न, और वार्न हर कोई किसी को देता है जो लव करता है। तो लव से हमने पढ़ा था लवणी, तो लवणी जो झील होती है वो भी खारे पानी की ही होती है। तो इस टाइप से हमें इसको याद रखना है। तो इसमें कैस्पियन सागर भी खारे पानी की झील है, ग्रेट साल्ट लेक भी खारे पानी की झील है, और वान झील है ये भी खारे पानी की झील है। तो सही ऑप्शन कौन सा हमारा? बेकाल झील। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य में स्थित है? Tanzania, Kenya, Uganda. Kenya, Ethiopia, Sudan. Tanzania, Zambia, Zaire. Kenya, Tanzania, Mozambique. तो सही आंसर है तंजानिया, कीनिया, युगांडा। हमने पिछले क्वेश्चन में बात की थी इसी क्वेश्चन के बारे में कि विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य स्थित है, तो हमने उसमें पढ़ा था तंजानिया और युगांडा के बीच। इसमें एक नया देश आ रहा है कीनिया। मैंने आपको बताया था कि तंज, तंज कसने के लिए हर कोई लगा हुआ है, किसे हड़पने के लिए? विक्टोरिया हड़पने के लिए, मतलब पैसा हड़पने के लिए। और पैसा हड़पने में लोगों को युग बीत जाते हैं। इस टाइप से हमने इस क्वेश्चन को याद रखने के लिए बताया था। इसमें एक नया देश आ रहा है कीनिया, तो इस टाइप से हम इसको याद रख सकते हैं। क्वेश्चन वही है, केवल क्वेश्चन को घुमाया गया है। I hope ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ चुके होंगे।